होने से पहले कहा, बाली शिखर सम्मेलन के दौरान मैं वैश्विक आर्थिक वृद्धि, खाद्य व ऊर्जा सुरक्षा, पर्यावरण, स्वास्थ्य तथा डिजिटल परिवर्तन जैसे वैश्विक चिंता के प्रमुख मुद्दों पर जी बीस देशों के नेताओं के साथ व्यापक चर्चा करूँगा। प्रधानमंत्री ने कहा, शिखर सम्मेलन में बातचीत के दौरान मैं वैश्विक चुनौतियों का सामूहिक समाधान करने में भारत की उपलब्धियों और इसकी मजबूत प्रतिबद्धता को रेखांकित करूँगा। शिखर सम्मेलन में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री सुनक और फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो भी शामिल होंगे। मोदी ने कहा, वह जी बीस शिखर सम्मेलन से इतर इसमें भाग लेने वाले कई अन्य देशों के नेताओं से मिलेंगे और उनके साथ भारत के द्विपक्षीय संबंधों में प्रगति की समीक्षा करेंगे। भारत एक दिसंबर दो हज़ार बाईस से औपचारिक रूप से जी बीस की अध्यक्षता संभालेगा। मैं अगले साल शिखर सम्मेलन में शिरकत करने के लिए सभी सदस्य देशों के नेताओं को निजी तौर पर आमंत्रित करूँगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की जी बीस अध्यक्षता वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य विषय पर आधारित होगी, जो सभी के लिए समान विकास एवं भविष्य के संदेश पर जोर देती है। जी बीस वैश्विक आर्थिक सहयोग का एक प्रभावशाली संगठन है। यह वैश्विक जीडीपी का लगभग पिचासी प्रतिशत, वैश्विक व्यापार का पचहत्तर प्रतिशत से अधिक और विश्व की लगभग दो तिहाई आबादी का प्रतिनिधित्व करता है। इंडोनेशिया जी बीस का वर्तमान अध्यक्ष है। भारत एक दिसंबर से औपचारिक रूप से जी बीस की अध्यक्षता संभालेगा। होने से पहले कहा, बाली शिखर सम्मेलन के दौरान मैं वैश्विक आर्थिक वृद्धि, खाद्य व ऊर्जा सुरक्षा, पर्यावरण, स्वास्थ्य तथा डिजिटल परिवर्तन जैसे वैश्विक चिंता के प्रमुख मुद्दों पर जी बीस देशों के नेताओं के साथ व्यापक चर्चा करूँगा। प्रधानमंत्री ने कहा, शिखर सम्मेलन में बातचीत के दौरान मैं वैश्विक चुनौतियों का सामूहिक समाधान करने में भारत की उपलब्धियों और इसकी मजबूत प्रतिबद्धता को रेखांकित करूँगा। शिखर सम्मेलन में चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग, अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडन, ब्रिटिश प्रधानमंत्री सुनक और फ्रांस के राष्ट्रपति मैक्रो भी शामिल होंगे। मोदी ने कहा, वह जी बीस शिखर सम्मेलन से इतर इसमें भाग लेने वाले कई अन्य देशों के नेताओं से मिलेंगे और उनके साथ भारत के द्विपक्षीय संबंधों में प्रगति की समीक्षा करेंगे। भारत एक दिसंबर दो हज़ार बाईस से औपचारिक रूप से जी बीस की अध्यक्षता संभालेगा। मैं अगले साल शिखर सम्मेलन में शिरकत करने के लिए सभी सदस्य देशों के नेताओं को निजी तौर पर आमंत्रित करूँगा। प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत की जी बीस अध्यक्षता वसुधैव कुटुंबकम या एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य विषय पर आधारित होगी, जो सभी के लिए समान विकास एवं भविष्य के संदेश पर जोर देती है। जी बीस वैश्विक आर्थिक सहयोग का एक प्रभावशाली संगठन है। यह वैश्विक जीडीपी का लगभग पिचासी प्रतिशत, वैश्विक व्यापार का पचहत्तर प्रतिशत से अधिक और विश्व की लगभग दो तिहाई आबादी का प्रतिनिधित्व करता है। इंडोनेशिया जी बीस का वर्तमान अध्यक्ष है। भारत एक दिसंबर से औपचारिक रूप से जी बीस की अध्यक्षता संभालेगा।